हे हाय, जितने भी पेरेंट्स और बच्चे इस नए हैं इस चैनल पे, तो पहले इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और इस बेल आइकन को दबा दीजिए। नाउ आप अपने लेसन को एंजॉय कर सकते हैं।
Hello dear students, welcome back to another video. ये वीडियो रहेगा आपका Unit 11 Indian Music के ऊपर। एक्टिविटी 1 में आप एक पिक्चर देख रहे हैं and so many musical instruments आपको दिखाई दे रहे होंगे, right? And something is written here, let's read it. Do you know the history of Indian music? बच्चों, क्या आपको Indian Music की हिस्ट्री पता है? क्योंकि ये पूरा चैप्टर म्यूजिक के ऊपर है। Here is a very brief outline for you. Note down the points you like in your notebook and share with your family members. So इस पिक्चर के नीचे कुछ सेंटेंसेस है अबाउट our Indian Music जो मैं आपको इस पिक्चर के बाद में बताऊंगा। उससे पहले इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं ये सारे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स को जानकर। मुझे पता है कुछ बच्चों के पेरेंट्स ये बजाते भी होंगे, म्यूजिशियन होंगे, that's why, और कुछ बच्चे इसमें से कोई आइटम खुद भी प्ले कर रहे होंगे, राइट? कोई बात नहीं है। सबसे पहले ये जो वाला है इसे क्या कहते हैं हम जान लेते हैं। इसे कहते हैं हारमोनियम। क्या कहते हैं बच्चों? हारमोनियम। नेक्स्ट नीचे वाला जिसे सितार कहते हैं। चलिए आगे तीसरा लेते हैं, इसे हम कहते हैं तानपुरा। नेक्स्ट है ये तबला। ये तो सभी को पता ही है, गुजरात में जो लोग रहते हैं ये तो आप गरबा में देख रहे होंगे, जो टीवी पे चल रहा होता है ये बजता ही रहता है। इसके बाद ये है फ्लूट, यही कृष्ण भगवान वाली फ्लूट। चलिए आगे देखते हैं, इसे क्या कहते हैं? सरोद। और लास्ट वाला जो है उसे वायलिन कहते हैं। ये सारे के सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं। होप आपको जानकारी मिली होगी अच्छी तरीके से। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फिर सो, मैं कुछ बता रहा था आपको, इस पिक्चर के नीचे कुछ इंफॉर्मेशन है, वो यही है। क्या लिखा है? Let's read out. India has a very long history of music. Music की हिस्ट्री बहुत ही लंबी है, क्योंकि North Indian music in particular is over 2000 years old. बच्चों, कौन सा म्यूजिक मैं बात कर रहा हूं आपसे? नॉर्थ Indian Music में इसकी बात कर रहा हूं। ये बहुत ही पुराना म्यूजिक है, 2000 साल पहले का। It has been developed in temples and royal palaces, मतलब इसका उद्भव। सो ये होता था जनरल टेम्पल्स के अंदर एंड पैलेसेस, मतलब मैं आपको दिखाना चाहता हूं ऐसे बड़े बड़े महल के अंदर।
नाच गाना एक तरफ होता था और ये म्यूजिक इससे बजाया जाता था। इंडियन क्लासिकल म्यूजिक है जिसके टू बेसिक कंपोनेंट्स है। We have a two basic components. एक को कहते हैं हम रागा, राग बोलते हैं राग, हम बोलते हैं रागमागा रागमा बराबर गाता नहीं આવડતું શું। और दूसरा है तला, तला मीन्स रिदम, कि जब कोई सिंगर गाता है तो वो जो जज होता है वो बोलता है कि थोड़ा सुर में नहीं था, सुर मतलब वही राग, फिर रिदम बराबर से बैठ नहीं रही थी आपके गाने की, ऊपर नीचे आ रही थी, ऐसा इसमें वो लोग समझाते हैं। सो बेसिकली मैं आपको जो बताने जा रहा था ये है एक तो राग सारे गामा पाधानीसा जो आपने सुना ही होगा, और दूसरा ये उसका रिदम। ज़्यादा डिटेल में डिटेल में इसके बारे में नहीं जाएंगे हम, बट ये हमारे इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के दो कंपोनेंट्स है। इसके अलावा मैं आपसे बात करना चाहूँ, there are hundred of ragas and talas, ऐसे एक दो नहीं है, हंड्रेड्स हैं, उससे भी कहीं ज्यादा है। If you learn the basic composition of the tala, it is not hard to follow some Indian music by tapping along. आप भी ये बच्चों सीख सकते हैं, आपके घर में कोई होगा जिसको ये आता होगा, ठीक है। सो बेसिकली ये इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देनी थी, होप आपको समझ में आया होगा और आप अपने फैमिली मेंबर्स के साथ जरूर शेयर करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट एक्टिविटी टू की तरफ, जिसमें लिखा है work in a two groups, दो ग्रुप में काम करना, एक ग्रुप का नाम ए और दूसरे ग्रुप का नाम बी रहेगा। ग्रुप ए वाले लिस्ट बनाएंगे इंडियन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो इंडिया के हैं, और दूसरे वाले बनाएंगे जो बाहर देश के हैं वेस्टर्न म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स। ये रहा आपका लिस्ट जिसमें सितार, हारमोनियम, सारंगी, सरोद, फ्लूट, शहनाई, ढोल, तबला। दूसरा है हमारा बाजू में वेस्टर्न म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, ये ग्रुप बी और ये ग्रुप ए का लिस्ट जिसमें लिखा है piano, violin, guitar, cello, harp, keyboard, drum, trumpet. आप सोच रहे होंगे ये क्या है, मैं आपको दिखाता हूं, रुक जाइए। देखिए इस तरफ के सारे पिक्चर्स इंडियन है, ये है सारे वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट्स, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, ये सारे इंडिया के बने हुए हैं और इंडिया के कई सालों से यूज होते आ रहे हैं। देखा ना, काफी सारी नई चीज सीखने को मिल रही है कि नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। अरे वाह, lata mangeshkar ji. So activity three में इनके बारे में थोड़ा जानकारी ले लेते हैं, क्योंकि ये तो बहुत ही इंस्पायरिंग है यंग एज वेल एज सारे सिंगर्स के लिए एक्चुअली में। सो, यहाँ पर एक पैसेज है, lata mangeshkar अ लिविंग लेजेंड, अभी भी जिंदा है और एक लेजेंड की तरह जी रहे हैं। So Lata Mangeshkar is one of the most famous singers of a Hindi film industry. आपने देखा होगा उनकी फोटोग्राफ, ये रही, बचपन से लेकर अभी तक की इनकी फोटोग्राफ है। She has sung more than 30,000 songs in 20 different languages. Wow! 30,000, तीस हजार गाने गाए हैं, वो भी डी बीस डिफरेंट लैंग्वेजेस में, अलग अलग भाषाओं में। Wow! Lata Mangeshkar was born on 28 September 1929 in Indore. इनका जन्म इंदौर मध्य प्रदेश में हुआ था, वो भी 28 सितंबर 1929 को।
Lata learn music at very young age, बहुत ही कम उम्र में, मतलब छोटी सी उम्र में उन्होंने गाना सीख लिया था। क्यों? Lata Mangeshkar was very young when her father passed away, so sad. बहुत ही छोटी थी जब उनके पापा की डेथ हो गई। To take care of her family Lata acted in 8 films. Wow, आज ही मुझे पता चला कि lata mangeshkar ने 8 फिल्म्स ने एक्टिंग भी करी है, बोलो, पैसे कमाने के लिए उस जमाने में। Her first Hindi playback was for the film आपकी सेवा में, जो 1947 में जब हमारा देश आजाद हुआ था तब की बात है। कौन सा गाना? ये रहा है उनकी फोटो उस, उस टाइम की, आपकी सेवा में। फिर in 1949 she had 4 major hit films, Barsaat, Andaaz, Dulari and Mahal. इसके बिल्कुल 2 साल के बाद उन्होंने चार, एक के बाद एक के बाद एक हिट फिल्म दी है। उनके गाने सुपर, Google कर लेना और YouTube पे भी देख सकते हैं। आगे और भी जानकारी इनके बारे में। She sang songs with famous singers, जैसे कि मोहम्मद रफ़ी के साथ गाना गाया। किसके साथ गाया? मोहम्मद रफ़ी, किशोर कुमार, मुकेश के साथ एंड सोनू निगम के साथ, इन सभी के साथ और काफी सारे और सिंगर्स के साथ इन्होंने गाने गाए हैं, क्योंकि 30,000 सॉन्ग्स गाए हैं ना। Her success and determination made her one of the most famous women in the industry. ये बॉलीवुड इंडस्ट्री में बहुत ही फेमस है बिकॉज उनकी सक्सेस और उनकी जो डिटर्मिनेशन है, उन्होंने जो अपना योगदान दिया है फिल्म इंडस्ट्री में गाने गाकर, वो भारत देश के लिए भी गर्व की बात है, एज वेल एज बॉलीवुड के लिए भी एक मिसाल की बात है। She is the melody queen of the Indian music world. Yes, melody queen है, उनकी आवाज में जादू है, आप काफी सारे गाने सुन सकते हैं। Lata Mangeshkar has received many awards. Yes बच्चों, काफी सारे अवार्ड्स lata mangeshkar के जीत चुके हैं, देख लीजिए ये award. The highest honour among this awards was Bharat Ratna. सबसे बड़ा जो रत्न और अवार्ड मिलता है उसे इंडिया में भारत रत्न अवार्ड कहते हैं, ये भी उनको प्राप्त है। सो, सोच सकते हैं कि कितनी बड़ी हस्ती है ये। After receiving all this awards she stopped accepting awards to promote new talent. इतने सारे अवार्ड्स मिलने के बाद उन्होंने क्या कर दिया, अब मुझे अवार्ड्स मत दो प्लीज, मुझे देते रहोगे तो बाकी सब नए बच्चों का क्या होगा। <laughs> She continues to sing even today, आज भी वो गाती है and perform live also, live shows भी करती है। Lata Mangeshkar is truly a living legend of Indian music. Seriously, उनको 100 सलाम, सत सत सलाम है इनको। ये एक लिविंग लेजेंड है हमारे लिए, इनके कारण हमारे देश का नाम, बॉलीवुड का नाम आज दुनिया भर में प्रचलित है।
चलिए आगे बढ़ते हैं एक्टिविटी फोर की तरफ। स्टडीड इंफॉर्मेशन क्या है, क्या लिखा है यहां पर? फर्स्ट gramophone रिकॉर्ड। ओ हो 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 हो, पहला गाना रिकॉर्ड किया था उसकी बात चल रही है। The first gramophone record was made in Kolkata in the year 1898। So पहला गाना जो रिकॉर्ड किया था gramophone के ऊपर, ठीक है, कौन सा gramophone? इसके ऊपर। सो ये gramophone 1898 में कोलकाता में पहली बार इंडिया में हुआ था। थॉमस अल्वा एडिसन आपको पता होगा, जिन्होंने ये फोनोग्राफ इन्वेंट किया था। In 1877 Hemendra Mohan Bose of Kolkata imported the phonograph machine. So एक इंसान है जिसका नाम है हेमेंद्र मोहन बोस, यही ये मशीन इंडिया में लेकर आए थे और इन्होंने पहला रिकॉर्डिंग किया था कलकत्ता में। The records were popularly known as Bose records. इनके रिकॉर्ड्स बोस रिकॉर्ड्स के नाम से जाने जाते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए प्लीज Google या YouTube कर लीजिए, जिसको भी जानना है। नीचे के पैराग्राफ में लिखा है first music school. The first music school in India was gandharva mahavidyalaya in Lahore. Lahore पहले इंडिया में था, आज पाकिस्तान में है। सो मैं बताना चाहूंगा ये रही वो कॉलेज, सबसे पहली gandharva mahavidyalaya जो लाहौर में है, और ये है इसके फाउंडर, इनका नाम है पंडित पुलुस्कर, जिनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था। सो ये कॉलेज का सेटअप पंडित पुलुस्कर ने किया था, जो आज लाहौर में है और वो पहले इंडिया में थी। इंटरेस्टिंग फैक्ट है यार। और भी है इंफॉर्मेशन एक्टिविटी 5 में, first musician to receive Padma Bhushan award, वो कौन है जिसको पद्म भूषण अवार्ड मिला इंडिया की तरफ से? जो फर्स्ट म्यूजिशियन है जिसको पद्म भूषण मिला है वो है एम एस सुब्बुलक्ष्मी। ये रही, ये है एम एस सुब्बुलक्ष्मी जिसको ये अवार्ड मिला है। She received Padma Bhushan award in the year 1954. Wow, आजादी के कुछ साल के बाद ही। She was popularly known as the Nightingale of India. जैसे सरोजिनी नायडू को कहते हैं, ऐसे ही इनको भी नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहते हैं। She was born on September 16th, 1916 in the temple city Madurai. मंदिरों के शहर मदुराई में इनका जन्म हुआ था 16 सितंबर को 1916 में। सो ग्रेट पर्सनालिटी, ये भी अच्छी म्यूजिशियन रही। जानकारी हमने प्राप्त करी। इसके बाद कुछ ट्रू और फॉल्स। यहां पर लिखा है M S Subbulakshmi started the first music school in India. इन्होंने किया था? नहीं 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 नहीं, फॉल्स आएगा, इन्होंने नहीं किया था। Subbulakshmi was called the koel. नहीं, ये तो कोयल थोड़ी, इनको तो बोलते थे nightingale of India, Bulbul. The first gramophone record of India was in made in Mumbai. नहीं, मुंबई में नहीं, कलकत्ता में था, इसलिए ये गलत है। Gandharva Mahavidyalaya was set up by Pandit Paluskar, बिल्कुल सही लिखा है।
Activity 6, look at this pictures related to music, choose the right word each for picture. So यहाँ पर हमारे पास है लाइव परफॉर्मर, ऑर्केस्ट्रा किसे कहते हैं, कॉन्सर्ट किसे कहते हैं एंड अकम्पेनिस्ट किसे कहते हैं। सो, पहली जो फोटोग्राफ है ये है कॉन्सर्ट की। सो, यहाँ पर लिखो कॉन्सर्ट। ऐसा कॉन्सर्ट काफी सारे होते रहते हैं शहर में। सो, ये है एक्चुअली में, ये आपने ऑर्केस्ट्रा में सुना होगा, ये ऑर्केस्ट्रा में यूज होने वाले इंस्ट्रूमेंट्स है, तो यहाँ पर लिखो ऑर्केस्ट्रा। लास्ट में जो राइट साइड, मतलब ये जो बैठे हैं उन्हें हम कहते हैं लाइव परफॉर्मर, और बाजू में जो बैठे हैं वो अकम्पेनिस्ट, उनका साथीदार, और यह है लाइव परफॉर्मर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, करेंगे activity 7। Here are two new items published in English newspaper. कुछ चीज यहाँ पर English न्यूज़पेपर में पब्लिश्ड हुई है, वो हमें पढ़ना है। पहले तो ये एक म्यूजिक थेरापी है। म्यूजिक थेरापी क्या है पता नहीं है, चलिए पढ़ते हैं तो सही। सो, पहला पैराग्राफ है, पहला आर्टिकल है, लिखा है music therapy in the kitchen. Music के फायदे किचन में क्या होते हैं। सो जनवरी 9 2014 का आर्टिकल है। Listening to the music while cooking takes away the boredom from this everyday activity. अगर आप किचन में म्यूजिक सुनते सुनते काम कर रहे हैं तो आपको जो बोरिंग वाली फीलिंग आती है किचन में हर रोज करने का, वो नहीं आएगी। Listening to good music is always pleasant experience. अगर आप अच्छा म्यूजिक सुनते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। Listening to music while working in the kitchen and doing chores makes it a more relaxing experience. मतलब गाने बज रहे हैं और गाने के साथ साथ आपको भी गुनगुना है अपने मुंह से, तो आपको काम करने में काफी मजा आएगा, ऐसा म्यूजिक थेरेपी कहती है। Second article, music therapy soon in government hospital. Government hospitals में भी म्यूजिक थेरापी आने वाली है। सो मई 1 2012 टीएनएन ने लिखा है कि Shimoga, the state government has decided to bring music therapy in government hospitals. Health education minister announced this in Shimoga on Monday. So Shimoga on Monday health minister ने डिक्लेयर कर दिया है कि भाई अब तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में भी म्यूजिक थेरापी आनी चाहिए। मतलब जो पेशेंट्स है उसको म्यूजिक सुनना चाहिए ताकि उन, उनको अच्छा फीलिंग आए, एक पॉजिटिविटी आए कि मैं अच्छा हो जाऊंगा। The program will be introduce in government hospitals in Shimoga, Bangalore and Mysore. बहुत ही बढ़िया है। सो मिनिस्टर कहते हैं यहाँ पर एजुकेशन, हेल्थ एजुकेशन मिनिस्टर के म्यूजिक थेरापी कुछ समय के बाद शिमोगा, बैंगलोर एंड मैसूर की गवर्नमेंट हॉस्पिटल में शुरू हो जाएगी। चलिए आगे देखते हैं। सो, यहाँ पर मैंने पैराग्राफ लिखना था Indian Music थेरापी के ऊपर। Indian music therapy in common with other forms of music therapy confers the following benefits. सबसे पहला बेनिफिट है पॉजिटिव इफेक्ट ऑन मूड, आपके मूड पे एक पॉजिटिव इफेक्ट डालता है।
Better concentration and attention, आपका काम एकदम परफेक्ट रहता है, कंसंट्रेशन बना रहता है क्योंकि आप मूड में होते हो। ये आपको एक असिस्ट मतलब क्या, एक साथीदार हो जाता है आपका। रिलैक्स तो आपको करवाता ही है फील, ऊपर से काम करने में भी और मजा आता है। Helps understand the person's inner self image and personality. इससे होता क्या है, जब ये म्यूजिक थेरापी दी जाती है तो किसी भी पर्सन की अंदर की सेल्फ इमेज, एक पर्सनैलिटी झलक आती है कि भाई उसको क्या पसंद है, कैसे गाने पसंद है, किस तरह का मिजाज है इनका। एंड एक और थेरापी का फायदा है वो है gives a better awareness of self and environment. इससे आपको पता चलता है कि सेल्फ के बारे में कि मुझे क्या पसंद है, ये म्यूजिक सुनता हूँ तो मुझे इस तरीके की फीलिंग आती है और मेरा काम अच्छे से हो रहा है। And so produce a positive impact on social interaction. तो आपका मन मतलब क्या, माइंड क्लीन रहता है, कोई टेंशन नहीं रहता है, गुस्सा नहीं आता है। इससे आप क्या होता है, आपका सोशल इंटरेक्शन अच्छा रहता है, लोगों के साथ आप अच्छे रहते हो, आपका मूड एकदम मस्त रहता है just because of music. So music एक थेरापी के तौर पे भी यूज की जाती है इंडिया के अंदर। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्टिविटी 8, रीड द पैसेज किसके बारे में है? ताना रीरी। कौन है ये ताना रीरी? चलिए पढ़ते हैं पहले तो क्या लिखा है। According to a legend once the Mughal emperor Akbar, कौन? Mughal emperor Akbar heard about the wonderful effect of raga Deepak. So आप ये फोटोग्राफ देख रहे हैं, ये है किंग अकबर, मुगल एम्परर। इन्होंने क्या सुना? किसी को गाते हुए सुना, रागा दीपक गाते हुए सुना। क्या गाते हुए देखा? Raga Deepak. He was fascinated by this idea and asked his court musician Tansen to sing Raga Deepak, the Raga of fire. ये एक ऐसा राग था, अगर कोई गाता है तो आग लग जाती है, मतलब एक आग से निकलने लगती है, ऐसा सुर थे ये राग। सो देखिए ये वीडियो पहले।
दीपक कथन करत, दीपक कथन करत, राग लक्षण ग्रंथ मेल कामवर धनी दीन अस्त जात गत दीपक आ आ दीपक दीप दीप।
Okay, देख लिया आपने, जिसमें लिखा है Tansen was a great musician. कौन है ये तानसेन? ये रहा, ये तानसेन बहुत ही बड़ा म्यूजिशियन था उस जमाने में, जिसको राग गाना अच्छी तरीके से आता था राग में। But he also knew that it will create an intense fire effect in the singer's body. जो कोई भी गाता है उसकी बॉडी जलने लगती है। So he was very scare कि मैं कभी ना गाऊं रागा दीपक किसी के लिए भी। But since the emperor wanted it, अब राजा को ही चाहिए था कि गाए, तो राजा ने तो फोर्स किया। किसको फोर्स किया? तानसेन को, कि भाई तू गा। Tansen sang it in a wonderful manner, बहुत अच्छी तरीके से तानसेन ने गाया। The effect was such that all the lamps in the courtyard lit up by themselves. Wow, सारे दिए जल उठे, अपने आप जल उठे, बुझे हुए थे, उसके अंदर आग ऑटोमेटिक से आ गई। But Tansen's body became so hot, Tansen की बॉडी गाते गाते इतनी गर्म हो गई, so that he had to sit in the nearby river to cool himself. उसको नदी में जाके बैठना पड़ा अपने आप को ठंडा करने के लिए। However, the river water began to boil and it was clear that Tansen would soon boil to death. अरे बाप रे, क्या हो गया, देखो रिवर भी गर्म होने लगी, बॉयल, पानी उबलने लगा रिवर का, और ऐसा लग रहा था कि वो खुद ही अब मर जाएगा। Tansen knew that the body can be cooled only if someone sing Raga Malhar to bring showers of rain. अभी इसके पास एक रास्ता था, तानसेन के पास एक रास्ता था कि मेरी बॉडी में जो आग लगी है अगर उसको कोई ठंडक पहुंचा सकता है तो अगर कोई रागा मल्हार गा दे तो इससे बरसात गिरेगी और मैं ठंडा हो जाऊंगा और मेरी जान बच जाएगी। He set out on a search to find someone who could sing Raga Malhar to cure him. In due course he reached Vadnagar in Gujarat. So किसी ने बताया कि वडनगर गुजरात में कोई है जो ये रागा मल्हार में गाता है, इससे तुम ठीक हो सकते हो। Where he found two sisters, दो लड़कियां। कौन है वो दो लड़कियां? ये दो लड़कियां मिली, इनका नाम था ताना रीरी, एक का नाम ताना, दूसरा का नाम रीरी। ये दोनों sisters who could sing Raga Malhar, ये रागा मल्हार गा सकती थी effectively. Tansen asked for their help. Tansen ने उनसे पूछा क्या तुम मेरी मदद करोगी जान बचाने में? तुम अगर मेरे लिए रागा मल्हार गा दोगी तो बरसात गिरेगी और मेरी जान बच जाएगी। They agreed to sing Raga Malhar to cure him. वो दोनों मान गई। Tana and Riri were also great musicians. When they sang Raga Malhar, rain came down in torrents, which cooled Tansen's body and saved his life. Wow!
कितनी ताकत है इस म्यूजिक के अंदर कि दोनों लड़कियों ने, मतलब कि ताना और रीरी ने जब रागा मल्हार गाया तो क्या हुआ? बहुत बरसात गिरी, बहुत बरसात गिरी और तानसेन की जो बॉडी थी वो ठंडी हो गई और इसकी वजह से इसकी लाइफ बच गई। आइए एक्टिविटी 9 की तरफ, ट्रू और फॉल्स इस स्टोरी के ऊपर। सबसे पहला है Tansen sang the Deepak raga with great perfection. Tansen ने बहुत अच्छे से गाया था क्या रागा दीपक? यस, ये ट्रू है। सेकंड वाला, only Bhairavi raga can bring showers of rain. नहीं नहीं, ऐसा तो कोई नाम ही नहीं है ना भैरवी रागा, तो ये फॉल्स है। Tana and Riri were classical singers of Maharashtra. क्या ये लड़कियां महाराष्ट्र से नहीं गुजरात से थी? तो ये तो गलत है भाई। Number 4, Tana and Riri's music heal Tansen's heat of the body. बिल्कुल सही, दोनों लड़कियों ने गाया, तानसेन की बॉडी की गर्मी निकल गई और वो बच गया, नहीं तो वो जल जाता। Vadnagar is a town in Gujarat. Yes, बिल्कुल सही। Last, Tansen had to fulfil emperor Akbar's wish. ये भी सही है कि उसको उसकी बात माननी पड़ी, इसके लिए उसने गाना गाया, वरना तो वो गाना चाहता ही नहीं था। आइए एक बात करते हैं एक्टिविटी 10A, read the poem. क्या है पोएम का नाम? अ पाइपर। कौन ए पाइपर? ये ऐसी पाइप से जो फूंक के आवाज निकालता है, ये पाइपर है। इनके पोएट है सेमोस ओसुलिवन, जिन्होंने ये पोएम लिखी है। चलिए पढ़ते हैं। A piper in the streets today set up and tune and started to play, and away, away, away on the tide of his music we started on every side. Doors and windows were opened wide, and men left their work and came, and women with petticoats colored like flame, and little bare feet that were blue with cold, went dancing back to the age of gold. And all the world went grey, went gay for half an hour in the streets today. So, अगर इसके एक्सप्लेनेशन की बात करूं, पोएट ने जो क्या कहा है, पोएट क्या कहना चाहते हैं थ्रू दिस पोएम, सो सुनिए। In this poem a piper, the poet Seumas Osullivan describe करते हैं about a piper who plays a music. एक पाइपर है जो मैंने आपको फोटोग्राफ दिखाई थी, ये पाइप से म्यूजिक बजाता है गली गली में जाके। Today when he set up and tune and started to play his pipe in the streets, the music spread on every side. जब वो बजा रहा था लोगों के घर घर तक इसकी आवाज गूंज रही थी। The doors and windows were open, सारे दरवाजे और विंडोज खुले हुए थे। Men, women and little kids came out, सब लोग घर से बाहर आ चुके थे सुनने के लिए, देखने के लिए। Men left down their work, लोगों ने अपना काम छोड़ दिया। Women put on petticoats, women ने अलग अलग कलर के पेटीकोट्स डांस करने के लिए पहन लिए, जैसे वो आग की फ्लेम नहीं होती वैसे।
And children with blue bare feet, उनके ठंडे ठंडे ब्लू बेयर फिट, क्यों? क्योंकि ठंडी थी ना, इसलिए जब वो नंगे पैर बाहर आएंगे तो ठंडे हो जाएंगे ना पैर, ब्लू हो जाएंगे। एंड डांस करने लगी है सबके सब, कौन सी धुन के ऊपर? वो पाइपर की धुन के ऊपर। That's all enjoy the music of piper. Music of piper में इतनी ताकत है कि पूरी स्ट्रीट्स को डांस करवा सकता है, मतलब एंजॉय करवा सकता है एक piper. And it continued for half an hour, ये हाफ एन आवर तक चला, सबको बहुत ही मजा आया। ये पोएम पोइट ने डिस्क्राइब किया है पोएम के अंदर। आइए इसके ऊपर से ट्रू और फॉल्स लिखे फिर से एक बार। The piper plays upon his pipe every day, yes और नो? फॉल्स। एवरी डे नहीं, वो तो एक दिन आया था यार, हर रोज की बात कहां की गई इसके अंदर। Only man and women were fascinated by the piper's music, नहीं, मैन वुमेन एंड चिल्ड्रन भी थे। It was a summer when the piper set out to play, summer था, उसमें तो कुछ कोल्ड की बात हो रही थी ना, तो गलत है ये तो। वो बोला है कि बेयर फीट बच्चे कोल्ड में मतलब बाहर आ रहे थे ठंडी में, तो विंटर ही होगा। Everyone who heard the music was extremely delighted, yes delighted, बहुत खुश हो गए थे सब लोग। The piper played on his pipe for the whole day, नहीं, हाफ एन आवर के लिए, फॉल्स है ये। The piper's music had magical impact on the listeners, yes, सब लोग खुश हो गए थे ना, तो मैजिकल इंपैक्ट तो था। <laughs> सो बच्चों, आज का हमारा लेसन Unit 11 भी खत्म हो चुका है, Indian Music. होप आप सभी को ये एक्सरसाइज 1 टू 10 समझ में आई होगी। सो नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहिए। टिल देन, हाँ, वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को, परिवार को, क्लासमेट्स को शेयर कर लीजिए और हमारी इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फटाफट से मिल जाए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय।
सब्सक्राइब कर देना, लाइक, बेल आइकन दबा देना और शेयर करना भूलना नहीं।